करेंगे, लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर देंगे अगर नहीं किया हो तो। Which one of the following is a summative evaluation? भाई एक होता है एस ए समेटिव ASSESSMENT या समेटिव इवैल्यूएशन, दूसरा होता है एफ ए यानी फॉर्मेटिव ASSESSMENT। समेटिव इवैल्यूएशन को योगात्मक मूल्यांकन बोलते हैं और अगर हम बात करें फॉर्मेटिव ASSESSMENT को, उसको रचनात्मक बोलते हैं। रचना से बना है, रचनात्मक यानी एक्टिविटी करते हुए, मौज मस्ती करते हुए बच्चे को आकलन बच्चे का कर लिया जाए। अब तो बेटर भाई तबीयत, ठीक। तो फटाफट से बताओ कि कौन सा एक ऑप्शन है जो समेटिव इवैल्यूएशन का या एस ए का पार्ट है। अभी एस ए क्या है इस पर चर्चा थोड़ी देर में करेंगे, पहले आपको जवाब देना है। थर्ड ऑप्शन कह रहे हैं आप लोग 58% लोग, और इसमें मुझे पता ही था आप सभी गलत जवाब देंगे, है ना, क्योंकि हमने कुछ तरह के क्वेश्चंस रट लिए हैं और उसके बाद अगर हमें कोई क्वेश्चन सामने आ जाए तो हमारा कॉन्सेप्ट हिल जाता है, जिसको हमें बिल्कुल भी नहीं हिलाना है कॉन्सेप्ट को। क्यों? क्योंकि क्लियरली हमने डिस्कस किया है कि जो एसए है, पेन पेपर टेस्ट या पेंसिल पेपर टेस्ट होता है, उसके अलावा जितनी भी एक्टिविटी होकर के टेस्ट हो रहा है, चाहे वो ओरल क्वेश्चनिंग हो, चाहे वो पोर्टफोलियो हो, एनेक्डोटल रिकॉर्ड हो, क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड्स हो, ऑब्जर्वेशन हो, इंटरव्यू हो, जितनी भी टेक्निक्स हैं ASSESSMENT की, ये सारी, ये सब एफए में आती हैं, चाहे वो रेटिंग स्केल हो, है ना, ये सब कहाँ आती है? एफए में आती है। जो भी एक्टिविटी के थ्रू अगर आप बच्चे को जांच रहे हैं, दैट मीन्स वो फॉर्मेटिव यानी रचनात्मक तरीका है, क्रिएटिव तरीका है। समेटिव जो जजमेंट के लिए किया जाए, ये पेन पेपर टेस्ट होता है, जैसे आपका ईयर एंड में, यूनिट एंड में, हाफ ईयरली, ईयरली, ये जो एग्जाम्स हैं आपके बोर्ड एग्जाम्स, ये सब समेटिव में आते हैं, पेपर पेंसिल टेस्ट होते हैं, है ना। पेपर पेंसिल टेस्ट का उदाहरण आपका एसए में जाएगा। जितनी भी एक्टिविटीज के थ्रू आप जांच रहे हैं बच्चे को, वो सब किस में जाएगा, कहाँ जाएगा? एफए में जाएगा। अब हमने देखा ओरल टेस्टिंग, ये भी एक्टिविटी है एक तरह की, पेन पेपर की जरूरत थोड़ी पड़ती है ओरल टेस्टिंग में। एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स, ये भी क्या है, एक्टिविटी को डे-, डेली बेसिस पे या जब भी जरूरत पड़ रही है रिकॉर्ड किया जा रहा है। देखो ओरल टेस्टिंग है सिंपल मौखिक परीक्षण, आपका ओरल वाइवा ले लिया टीचर ने, कोई कुछ च-, चार सवाल पूछ लिए खड़ा करके क्लास में, या फिर अलग से ले लिया ओरल वाइवा, वाइवा जिसको हम कहते हैं, है ना। अगर हम देखें एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स, ये बना है एनेक्डोट से। एनेक्डोट होती है पर्टिकुलरली कोई घटना, कोई दिन, कोई विशेष में कुछ घटनाक्रम हुआ और उसको रिकॉर्ड किया गया एज इट इज, ऑब्जेक्टिवली उसको उद्देश्यात्मक तरीके से, सॉरी वस्तुनिष्ठ तरीके से, उसमें बिना मिर्च मसाला लगाए। अगर आपके बच्चे ने किसी का सर फोड़ा तो वो लिखा हुआ है डायरी में कि जी इतने में तो खैर स्कूल में बुला लेंगे, बट मान लीजिए बच्चा किस दिन नोटबुक नहीं लेकर के आया, बच्चा लंच नहीं खाता, कुछ भी हो सकता है, या बच्चा कुछ भी एक स्पेसिफिक घटना है वो उस दिन आपकी डायरी में नोट जाता है ना, जैसे टीचर नोट लिख करके भेजती है, तो वो एनेक्डोटल रिकॉर्ड है एक तरह से। तो एनेक्डोटल रिकॉर्ड भी एक तरह से एक्टिविटी बेस्ड हो गया। इसमें भी पेंसिल पेपर टेस्ट तो हम ले नहीं रहे, क्योंकि आपको विश्वास नहीं हो रहा कि नन ऑफ दी अबव भी इसका जवाब हो सकता है, जो कि है भी। पोर्टफोलियो की अगर मैं बात करूं तो पोर्टफोलियो जो है अपने आप में एक फाइल है, है ना। जैसे आपकी शादी की एल्बम होती है, वैसे ही पोर्टफोलियो जो है अपने आप में एक फाइल है, जिसमें बच्चे के अलग-अलग चीजें करते हुए, यानी उसके purposeful selection of a child's work, कि एक बच्चे ने जो जो काम किया है कि जीजा जी की गेट पे एंट्री हुई तो एक फोटो खिंचेगा, फेरों पे खिंचेगा, जयमाला पे खिंचेगा, पर्टिकुलर कुछ कुछ स्पेशल जो इवेंट्स हैं शादी के, सारे फोटो तो नहीं जाते ना फाइनल एल्बम में, कुछ फोटोज लिए जाएंगे, उसमें से कुछ हटा दिए जाएंगे, इंपॉर्टेंट चीजें रखी जाएंगी। तो ऐसे ही पोर्टफोलियो में एक ऐसी फाइल है जिसमें महत्वपूर्ण चीजें हैं जो बच्चे के बारे में ज्यादा बेहतर तरीके से हमें बताती हैं, चाहे वो उसकी अचीवमेंट्स हैं, चाहे कोई ऐसा डेटा है जो जरूरी है उसके बारे में। तो ये पर्पसफुल सिलेक्शन होता है, सब कुछ नहीं होता पोर्टफोलियो में, है ना। जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो होंगी। बात सही है, समझ पा रहे हो कि नहीं? कि दूर के रिश्तेदार आए थे, फूफा जी के भी फूफा जी आए थे शादी में, उनको गोलगप्पे खाते हुए दिखा दिया पोर्टफोलियो में, यानी एल्बम में, है ना। एक एल्बम भी तो एक पोर्टफोलियो ही ना। और जो दूल्हा दुल्हन थे उनकी जयमाला का फोटो नहीं है, वो गोलगप्पे ठूस रहे हैं वहां पे, उनका फोटो है। तो वो पोर्टफोलियो ढंग का नहीं हुआ, वो पोर्टफोलियो ही नहीं है फिर, है ना। पोर्टफोलियो में, हाँ, बैच में भी बहुत बात हुई थी आज शादी को लेके, हमने पूरा पोर्टफोलियो समझा दिया था। तो खैर भावुक नहीं होना है। तो पोर्टफोलियो क्या है? एक तरह की फाइल है जिसमें जो भी बच्चे का स्पेशल वर्क है, जो भी उसके बारे में अच्छी बातें हैं, जो भी उसके बारे में ज़रूरी बातें हैं जिनको होना चाहिए, और ये ट्रांसफरेबल होता है, एक क्लास से दूसरी क्लास में जाता रहता है। क्लियर है? चलिए, तो पोर्टफोलियो भी क्या है? एफए का पार्ट हो गया। उपाख्यात्मक रिकॉर्ड यानी एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स भी एफए का पार्ट है, और मौखिक परीक्षण भी एफए का पार्ट है। जहां पे पेंसिल नहीं उठ रही है वो, वो सब एफए का पार्ट है, जहां पे पेपर पेंसिल टेस्ट हो रहा है वो एसए का पार्ट है, जैसे पेपर पेंसिल टेस्ट सिंपल जो एनुअल एग्जाम्स हैं। तो none of these is the right answer, कि कोई भी ऐसा उदाहरण नहीं है जिसको सम्मेटिव इवैल्यूएशन में डाला जा सके। अगर यही आपके सामने होता थर्ड ऑप्शन, मान लीजिए पोर्टफोलियो ना होकर के पेपर पेंसिल टेस्ट होता, तो आप चुपचाप से उसको आंसर कर देते। एक क्वेश्चन ऐसा मैंने डाला है, आगे आपको मिल जाएगा। अब थोड़ा सा समझ लेते हैं एसए और एफए को। अगर मैं कहूं एसए की बात करूं, जिसको हम सम्मेटिव, इतनी क्या जल्दी है, जिसको हम सम्मेटिव असेसमेंट कहते हैं, और एफए बोले तो फॉर्मेटिव यानी रचनात्मक आकलन, और एसए क्या है? योगात्मक मूल्यांकन। 60% इसकी वेटेज हुआ करती थी, अभी धीरे धीरे कम हो रही है, टर्म टेस्ट आ गए हैं अब तो इसके जगह पर। तो वो इसलिए कम हो रही है क्योंकि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी क्लियरली ये कहती है कि हमें फॉर्मेटिव टू सम्मेटिव ना जाकर के सम्मेटिव टू फॉर्मेटिव जाना है, यानी एसए की वेटेज या एसए की इंपॉर्टेंस को धीरे धीरे कम करना है, जो पहले से ही चल रही थी, बट अब ये क्लियरली एनईपी कहती है, क्वेश्चन भी आएगा इस तरह का, ठीक है ना। तो अगर हम देखें यहाँ पे तो एक बात क्लियर है कि हमें फॉर्मेटिव यानी एक्टिविटी की तरफ लेकर के जाना है बच्चे को पेपर पेंसिल टेस्ट से, ठीक है ना। आपको पता ही है वो एफ ए वन होता था, अब तो बदल गई हैं चीजें, F A two, F A three, ten ten percent की वेटेज होती थी, है ना, एफ ए फोर, ठीक, छोटे छोटे टेस्ट, ये पेन पेपर पे हो रहे हैं लेकिन ये छोटे छोटे टेस्ट हैं, इनमें एक्टिविटी बेस्ड इनको एक तरह से हम एफ ए में ही कंसिडर कर रहे थे, ठीक। अगर लेकिन ऑन पेपर्स आपको जब तक पेपर पेंसिल की बात नहीं आएगी तो एसए के साथ नहीं जाएंगे जब तक, ठीक है ना। तो इतनी बात को हमें यहाँ क्लियर रखना है। ये किस लिए होता है? जजमेंट के लिए।
यानी आपको फाइनली बताना है बच्चा पास हुआ, फेल हुआ, व्हाटएवर। और एफए में क्या है, ये फीडबैक के लिए है जनरली, प्रतिपुष्टि मिलेगी टीचर को कहाँ इंप्रूवमेंट की जरूरत है, है ना, कहाँ इंप्रूवमेंट की जरूरत है। ये दो टाइप हैं वैल्यूएशन के या असेसमेंट के अगर मैं कहूँ। और कहाँ ये कब होगा, during the teaching learning process, जब सीखने सिखाने की प्रक्रिया साल भर चल रही है उसी दौरान आप ओरल टेस्ट भी ले रहे हैं, पोर्टफोलियो भी बना रहे हैं, बाकी एक्टिविटीज भी हो रही हैं, क्विज भी ले रहे हैं, ठीक। लेकिन ऐसे क्या है, at the end of the term होता है, at, at the end of the term या फिर आपका यूनिट एंड में होगा, at the end of term, half yearly, yearly, annual exam, board exams, ठीक है। इतनी बात क्लियर है, कोई दिक्कत परेशानी इस बात को समझने में मेरे ख्याल में नहीं होनी चाहिए। किसी को है कोई दिक्कत तो वो बता सकता है, ठीक। अगर हम देखें यहाँ पे एक और चीज है जो हमें ध्यान में रखनी है कि जो एसए है, हमने ASSESSMENT OF LEARNING, as learning, of learning, at learning, in learning, ये सब पढ़ चुके हैं हम। चलो एक बार समझ लेते हैं, अगर यूट्यूब पे भी मैं बात करूं फिर आगे क्वेश्चंस करना आसान हो, हो जाएगा। ASSESSMENT OF LEARNING, असेसमेंट सबसे ज्यादा जरूरी है क्योंकि सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फॉर लर्निंग यानी अधिगम के लिए आकलन, ASSESSMENT OF LEARNING यानी अधिगम का आकलन, और असेसमेंट एज लर्निंग, ये तीन सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। होता तो एट भी है, होता तो इन भी है, ठीक है जी। एक एक करके समझ लेते हैं फटाफट से। देखो अगर हम देखें यहाँ पे तो फॉर होता है during the teaching learning process, during the teaching learning process यानी फॉर्मेटिव में जाएगा, एफए के, एफए का पार्ट बनेगा। किसका पार्ट बनेगा? एफए का, क्योंकि असेसमेंट फॉर लर्निंग है, यानी लर्निंग अभी चल रही है। जैसे मैं आपसे अभी कोई क्वेश्चन पूछ रही हूँ, आप पोल में जवाब दे रहे हैं, तो ये असेसमेंट फॉर लर्निंग है, ठीक है ना। कई लोग इसको इन लर्निंग भी मान लेंगे क्योंकि ये साथ साथ चल रहा है, तो ये ड्यूरिंग टीचिंग लर्निंग प्रोसेस ही चलता है। तो ये एफए का पार्ट है, फॉर्मेटिव का। अब ये जो ऑफ लर्निंग है, एक साल के एंड में पेपर देंगे आप, ये किसका? एसए का पार्ट है क्योंकि ये जजमेंट के लिए होता है, ये इंप्रूवमेंट के लिए है फॉर, ठीक। एज लर्निंग होता है जब बच्चा खुद से खुद का आकलन करे या उसका कोई दोस्त, पीयर ग्रुप यानी उसका साथी समूह जो है वो आकलन करे उसका, आपस में बच्चे क्वेश्चंस पूछते हैं वो, तो ये भी सब फॉर लर्निंग का ही पार्ट हुआ। लेकिन ऑफ लर्निंग का, ऑफ जो है वो एसए का पार्ट है। एट और इन होता है जब चैप्टर के बीच में ही कोई चीज उसी समय सीखी जा रही है, उसी समय पूछ, उसी समय पूछी जा रही है, बीच में कोई क्वेश्चन आ गया चैप्टर के बीच में जो पढ़ा है उसी से, तो वो एट लर्निंग इन लर्निंग की तरफ चला जाता है। बट जनरली हमसे फॉर और ऑफ और एज ये खूब पूछे जाते हैं। देखिए फॉर जो है उसमें भी टीचर इन्वॉल्व है, तो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान फॉर लर्निंग होगा। फॉर्मेटिव है क्योंकि ये एक्टिविटी बेस्ड हो सकता है, ओरली कोई क्वेश्चन पूछ लिया टीचर ने, कोई क्विज करा लिया, कोई और ऐसा अभिलेख बना लिया, पोर्टफोलियो हो गया, ये सब। और ऑफ लर्निंग में पेपर पेंसिल टेस्ट प्रॉपर आएगा और इसको एसए का पार्ट कहेंगे क्योंकि ये जजमेंट बेस्ड है, ये इंप्रूवमेंट बेस्ड है। ड्यूरिंग चलता है, ये एंड में चलता है। जो ऑफ है वो एंड में चलेगा और ये ड्यूरिंग चलेगा। ये ड्यूरिंग का मतलब है दौरान, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान। इतनी बात क्लियर है? एज लर्निंग बच्चा या तो खुद से खुद को आकलन करे कि मैं अपने आप को आज इतने आउट ऑफ टेन दूंगा, है ना, और अगर एट और इनकी बात करें तो वो उसी में समाहित होता है जब लर्निंग प्रक्रिया हो रही है तो। ठीक है, चलिए अब समझते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। अब आगे क्वेश्चंस करने में आसानी होगी। What do proficiency test always assess, यानी निपुणता परीक्षण सदैव किसका आकलन करते हैं, यानी प्रोफिशिएंसी टेस्ट होते किस लिए हैं। ऐसे कई सारे छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जो हमें पता होने चाहिए। प्रोफिशिएंसी टेस्ट किस लिए होते हैं, क्या आकलन करते हैं भाई प्रोफिशिएंसी? प्रोफिशिएंसी टेस्ट सिंपल है, प्रोफिशिएंसी का ही टेस्ट लेंगे, यानी आप कितने प्रोफिशिएंट हैं, आप कितने निपुण हैं, आप कितने पारंगत हैं, आपकी मास्टरी कितनी है किसी एक चीज पे, इसी का परीक्षण लेंगे। और CCE एक ऐसा टॉपिक है जो हर एक सब्जेक्ट के लिए इंपॉर्टेंट है। जब भी मैं स्ट्रेटेजी बताती हूँ, आज से पांच साल सात साल पहले की भी अगर आप वीडियो देख लेंगे तो उसमें मैंने आपको बताया होगा कि CCE, इंक्लूसिव एजुकेशन, डेवलपमेंट, ये ऐसे टॉपिक्स हैं। CCE तो स्पेशली और इंक्लूसिव एजुकेशन भी, जो हर एक सब्जेक्ट में पूछे जाते हैं, क्योंकि आकलन तो हर एक सब्जेक्ट में जरूरत पड़ेगी, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। प्रोफिशिएंसी टेस्ट क्या असेस करेगा? सेकंड ऑप्शन कह रहे हैं सेवेंटी परसेंट लोग देखते हैं। लैंग्वेज टॉट टू स्टूडेंट्स, यानी ये क्वेश्चन हिंदी PEDAGOGY में पूछा जा सकता है, ईवीएस में भी हल्का सा बस ट्वीक करना है उनको, CDP में भी, मैथ्स में भी। लैंग्वेज टॉट टू स्टूडेंट्स, यानी विद्यार्थियों को पढ़ाई गई भाषा के बारे में, या सिर्फ भाषा जो पढ़ाई गई है उसी के बारे में प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, किसी के भी बारे में हो सकता है भाई। और भाषा पढ़ाई गई है, क्या पढ़ाई गई है, प्रोफिशिएंसी चाहिए, मास्टरी चाहिए। The level of language up to which students have reached, यानी भाषा का वह स्तर जहां विद्यार्थियों की पहुंच, जहां तक विद्यार्थियों की पहुंच बन गई है, यानी वो कितने प्रोफिशिएंट हो गए। अब लैंग्वेज हटा करके आप यहाँ साइंस लगा दीजिए, आप यहाँ मैथ्स लगा दीजिए, आपका जो मन करे यहाँ लगा दीजिए, यानी जो भी आपने सीखा है वो किस लेवल तक सीख लिया है, उसका लर्निंग आउटकम कितना है। लर्निंग आउटकम बोले तो कि मैंने सीखा कुछ, मैंने कोई चैप्टर पढ़ा, उसमें से कितना परसेंट मुझे आता है, मैं प्रोफिशिएंट कितनी हूं, मेरे को वो कितने बेहतर तरीके से आता है, ये जांचता है प्रोफिशिएंसी टेस्ट। कि आपको कंप्यूटर का कोई चैप्टर पढ़ाया, वो कितना समझ आया, आपसे प्रैक्टिकल करा के देखा जा सकता है, आपसे लिखवा के देखा जा सकता है, वो पता लगेगा किस स्तर तक आपने सीखा। तो भाषा का वह स्तर जहां तक विद्यार्थियों की पहुंच बन गई है उसको निपुणता परीक्षण कहेंगे या प्रोफिशिएंसी टेस्ट। ठीक, मल्टी सेंसरी लर्निंग एक्सपीरियंस, ये एक्सपीरियंस के बारे में नहीं है, प्रोफिशिएंसी टेस्ट आपकी प्रोफिशिएंसी को चेक करने के लिए है कि कितने प्रोफिशिएंट हैं आप, ड्राइविंग लाइसेंस के लिए गए हैं, आपको कितने अच्छे से गाड़ी चलाना आता है, उसमें से आपको रेट किया जाएगा, है ना। एक्सपीरियंस के लिए नहीं गए वहां पे। लैंग्वेज ऑफ डेली कन्वर्सेशन वो भी नहीं है, तो किस हद तक आपको कोई चीज आती है वो प्रोफिशिएंसी है, है ना। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा और समझेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा और आंसर कीजिएगा। ASSESSMENT OF LEARNING की बात हो रही है। Assessment, sorry, assessment of conceptual clarity of a student can be effectively done by, यानी आपको जांचना है कि किसी बच्चे का कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग यानी संप्रत्यात्मक समझ कितनी बेहतर हुई है, है ना। कॉन्सेप्चुअल यानी वैचारिक स्पष्टता नहीं, उसका संप्रत्यय यानी उसका कॉन्सेप्ट। मान लीजिए पियाजे पढ़ा हमने तो वो कितना उसको समझ में आया, ये जांचने के लिए टीचर क्या करे कि उसका कॉन्सेप्ट क्लियर है कि नहीं है। आपको, आपने बच्चे को वाटर के बारे में पढ़ाया, आपने बच्चों को पौधों के बारे में पढ़ाया, उनको कितना समझ आया, यानी उनके कॉन्सेप्ट को लेकर कितनी क्लैरिटी है, कैसे पता करेंगे आप? 97% लोग कह रहे हैं सेकंड ऑप्शन। चलिए देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है asking the students to recite the definition. सिर्फ रटंत विद्या चलंत नहीं, रोट लर्निंग की तरफ ले जा रहा है कि बस परिभाषा सुना दो। परिभाषा सुनाने से क्या होगा, ये तो रटने वाली बात है, रिकॉल पावर लगेगी यहाँ पे, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी में तो दिमाग यूज होगा ना, थिंकिंग यूज होगी, वो तो यहाँ हो नहीं रही। यहाँ तो बस जो याद किया है वो बता दो, फिर वो चतुर की जैसा बन जाएगा जो थ्री इडियट वाला चतुर था, है ना। फिर वो चमत्कार को बलात्कार बोलेगा क्योंकि उसने तो रट्टे लगा दिए, रिसाइट किया है बस, उसने ये भी नहीं देखा इसका मतलब क्या है। ठीक, सेकेंड ऑप्शन है asking the students to think of application of the concept to daily life. बिल्कुल सही समझ गए आप, जो बच्चे के जीवन से जोड़ दे, है ना। छात्र को दैनिक जीवन में अवधारणा के अनुप्रयोग के बारे में सोचने के लिए कहना कि भाई ये जो कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा है इसको रियल लाइफ में कैसे अप्लाई करोगे। जब हम बच्चे का डेवलपमेंट पढ़ रहे हैं तो हम ये कहें कि हमारे आसपास कोई बच्चा है, उसकी एक्टिविटी देख के आपको समझ में आ जाए कि ये इस उम्र का बच्चा होगा, उसकी शक्ल देख के भी कई बार समझ आ जाएगा जब आपने अच्छे से पढ़ा होगा, और आपको पता लग जाएगा कि वो दो शब्द जोड़ के बोल पा रहा है, यानी वो दो साल के आसपास होगा, है ना। वो एक शब्द बोलना अभी अभी सीखा है, वो एक साल के आसपास होगा। तो ये क्या है, आप उस कॉन्सेप्ट को रियल लाइफ में कितना अप्लाई कर पा रहे हैं, उससे पता चलेगा आपका कॉन्सेप्ट कितना क्लियर है, ठीक है ना। जैसे वो एक रील बनाई थी मैंने किसी गाने पे डिफेंस मैकेनिज्म को लेके, तो वो डिफेंस मैकेनिज्म एक कॉन्सेप्ट है, लेकिन मैं उसको जीवन से कहीं से भी जोड़ दे रही हूँ PEDAGOGY को, वो मेरी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी हुई सिंपल, ठीक है ना। Asking the students to copy from the board, अब कॉपी कैट बनने से तो कुछ काम चलेगा नहीं। Asking the students to memorise, तो बाकी सब में बच्चा एक्टिव ही नहीं है, जीवन से जुड़ी नहीं रही है चीजें, रट्टे लगाने हैं बस, तो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं कहते उसको। Second option is the right answer. आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 4 देखिएगा, आपका फेवरेट क्वेश्चन एनईपी से डायरेक्ट आपके सामने। The purpose of assessment according to National Education Policy 2020, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार मूल्यांकन के उद्देश्य क्या है, क्यों हम आकलन कर रहे हैं, क्यों हम टेस्ट ले रहे हैं, क्यों हम पता लगा रहे हैं बच्चे को, क्या जरूरत पड़ी इस सिस्टम की। सीबीएसई जब CCE को लेकर के आया कि कॉन्टिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव होना चाहिए इवैल्यूएशन, यानी लगातार चले और हर एक पक्ष को जांचे, होलिस्टिक हो। एनईपी भी यही कह रही है। तो एनईपी की अगर हम बात माने तो उद्देश्य क्या है आकलन के या मूल्यांकन के? फर्स्ट ऑप्शन है to generate stress and induce fear amongst students to ensure learning levels. बच्चों में डर का माहौल पैदा कर दो, है ना। दूर दूर तक जब कोई गब्बर की आवाज सुने, नाम सुने, तो बच्चा चुपचाप से सो जाए, माँ कह रही है क्योंकि गब्बर आ जाएगा। आई मीन जैसे ही टेस्ट का नाम हो, पेपर का नाम हो, लोगों की नींदें उड़ जाती हैं। मैंने अच्छे खासे 30-32 साल के लोगों को भी देखा है जिन्हें आज तक सपने आते हैं एग्जाम के कि उनका कोई सुबह एग्जाम छूट रहा है, और ये वो लोग हैं जो टॉपर रहे हैं, है ना। फेलियर या एवरेज स्टूडेंट्स तो बेचारे, मतलब ये हमने समाज में बनाया हुआ है ना कि जो फेल हुए हैं या फिर जो एवरेज रहे हैं वो तो फिर क्या ही कहें, है ना। तो इसका मतलब क्या है, हमारे अंदर फियर इंड्यूस्ड है एग्जाम को लेकर के।
तो जीने मत दो बच्चे को, सीखने के स्तर को सुनिश्चित करने के लिए छात्रों में तनाव पैदा कर दो, हाय रे पेपर, है ना, दुनिया खत्म हो जाएगी पेपर नहीं हुआ तो। तो ये एकदम खराब तरीका है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ऐसा नहीं कहेगी कि बच्चे में डर पैदा करो, ठीक। To revise teaching learning process, भाई अगर सीखने सिखाने की प्रक्रिया में, शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में कुछ संशोधन की, कुछ चेंज की, कुछ बदलाव की जरूरत है तो वो करो, बिल्कुल नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बच्चे के भले में बात करेगी, ठीक है ना, भले के बारे में। थर्ड ऑप्शन है to optimise learning and development, बच्चे की सीखना और विकास दोनों अनुकूलित मतलब सुसाधित हो सके, बेहतर बन सके। हाँ भाई, बच्चे के फेवर में जो ऑप्शन है वो तो बिल्कुल नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कहेगी, कोई भी शिक्षा नीति हो। फिर है to support students inside and outside the classroom, यानी बच्चे को आपको सपोर्ट करना है, जरूरत पड़े उसके पेरेंट्स से मिलिए, पेरेंट टीचर मीटिंग भी इसीलिए होती है कि वो जो बाहर का जीवन है, जो वो उसकी रियल लाइफ है, जो वो जी रहा है आफ्टर स्कूल, वो कैसा है, तो वो कनेक्ट कर पाए, उसके पूरा बैकग्राउंड आपको आइडिया हो। तो ये सब क्या है, और उसके जीवन से भी जोड़ रहे हैं आप जो क्लासरूम में पढ़ रहा है वो। तो ये तीनों बातें सही हैं, लेकिन ये गब्बर का खौफ नहीं भरना है। तो जहां फर्स्ट है वो तो हटा ही दो, फर्स्ट तो ठीक है ही नहीं, तो सिर्फ फोर्थ ही ऑप्शन बचता है यहाँ पे। अगर आप सिर्फ फर्स्ट भी हटा देते तो आपको समझ आ जाता कोई और जवाब बन ही नहीं सकता, फोर्थ आंसर है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, dynamic assessment helps to understand, यानी डायनेमिक असेसमेंट, डायनेमिक मतलब जो लगातार चले, जो रेगुलर हो, जो समय समय पे देखता रहे, जो आकलन कि बच्चे में क्या परिवर्तन हो रहे हैं, कैसे सीख रहा है। तो गतिशील मूल्यांकन समझने में मदद करता है क्या? गतिशील का मतलब है जो कॉन्टिन्यूटी में है, जो परिवर्तनशील है, जो चेंज हो रहा है समय के हिसाब से। डायनेमिक उसी को तो कहते हैं हम, है ना। हम कहते हैं ये व्यक्ति बड़ा डायनेमिक है यार, कैसे? समय के साथ चेंज होता है, अपडेट करता है खुद को, अलग-अलग पहलुओं में परिवर्तन हो पा रहा है। तो dynamic assessment helps to understand what, यानी जो चेंजेबल है, जिसमें प्रोग्रेस हो रही है, वो असेसमेंट जो प्रोग्रेस को मेजर कर पाए, क्योंकि वो समय के साथ बदलाव चाहता है या देख रहा है। कौन सा ऑप्शन होगा? The intelligence quotient of a child, IQ तो फिक्स होता है और आईक्यू का हम यहाँ पे आकलन में कोई सच बात, आईक्यू को बहुत महत्व नहीं देते हम, गार्डनर नहीं देते क्योंकि महत्व, ठीक। Relative rank of the student, बच्चे को रैंक करना, लेबल करना, उस पर ठप्पा लगाना, फेलियर का, फर्स्ट आने का, तोप का, स्टार का, ये सब बेकार बातें हैं। आपको लेबलिंग से बचना है, बच्चे को सेग्रीगेट करने से बचना है, उसको रैंक लगाने से बचना है उस पर, ठीक है ना। कंपैरिजन टू हर पीयर्स, बच्चे को कंपेयर करो उसके पीयर्स के साथ, तो ये कहना गलत होगा, है ना। अभी जैसे किसी ने टॉप किया, अभी छत्तीसगढ़ का रिजल्ट आया, ठीक, उससे पहले यूपी बोर्ड का रिजल्ट आया, तो हम ये नहीं कहेंगे ना इसने टॉप किया किसी एक बच्चे ने, मान लीजिए, या प्राची निगम की भी अगर हम बात करें तो हम ये नहीं कहेंगे ना बाकी जितने भी बच्चे हैं वो सब बेकार हैं।
वो किसी और एस्पेक्ट में बेहतर हो सकते हैं, है ना। तो मतलब हम यहाँ पे, हालांकि ये सिस्टम ही वैसा है कि रैंक पे फोकस रहता है, बट वो होनी नहीं चाहिए रैंकिंग उस तरह से। द क्योंकि इन कंपैरिजन टू अदर्स मत कीजिए। The specific learning needs of a child, बच्चे की जो नीड्स हैं, जो विशिष्ट आवश्यकताएं हैं, अगर उसको किसी एरिया में वो पीछे रह जाता है या बहुत स्ट्रांग है, जो उसकी स्ट्रेंथ और वीकनेस है वो निकल करके आए, उसकी सीखने की आवश्यकताएं बाहर निकल के आए, वो हम देख पाए। डायनेमिक असेसमेंट से ही हो पाएगा, क्योंकि हम चेंजेबल है, ये लगातार चलने वाला असेसमेंट है, कॉन्टिन्यूसली चल रहा है, ऑनगोइंग प्रोसेस है बेसिकली। तो ऑनगोइंग है तो बच्चों को कहाँ कब किस एरिया में जरूरत होगी, स्पेसिफिक, स्पेसिफिक लर्निंग नीड क्या होगी उसकी, कहाँ हेल्प की जरूरत है, कहाँ एक्स्ट्रा क्लास की जरूरत है, ये समझ में आ जाएगा हमें जब हम डायनेमिक असेसमेंट कर रहे होंगे। If child is fit to study in a regular school और नॉट, नहीं सर, हर बच्चा रेगुलर स्कूल में पढ़ सकता है, उसकी कोई बात ही नहीं है।